तो चलो बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखते हैं। इसमें बेसिकली क्या करना हमें, आ, एक ये बिल्डिंग से हम किसी बॉल को प्रोजेक्ट कर रहे हैं और ये पहले दिया हुआ है this is the height of the building और ये बिल्डिंग की हाइट आर है, लेकिन हम इस तरह से प्रोजेक्ट कर रहे हैं कि ये जो बॉल है अगर यहाँ से भी वेलोसिटी से फेंका जाता है तो ये इसके वेलोसिटी, इसके वेलोसिटी मतलब होता है कि जस्ट इन्फिनिटी पर पहुँच गया, जस्ट इन्फिनिटी पर पहुँच ही गया है, ठीक है। तो जस्ट इन्फिनिटी पर पहुँच गया तो काइनेटिक एनर्जी जीरो और पोटेंशियल एनर्जी वहाँ ज़ीरो हो चुकी होगी। ये इसके वेलोसिटी का डिफिनेशन है। तो अब बहुत आसान है। तो ये जो इन्फिनिटी है इसको मैं पॉइंट ए बोल देता हूँ और जहाँ से प्रोजेक्ट हुआ था ये पॉइंट बी बोल देता हूँ और इन दोनों पॉइंट पे मैं एनर्जी कंजर्व करा दूँ तो ये प्रॉब्लम हो जाएगा, ठीक है। तो अगर इन दोनों पॉइंट पे एनर्जी का कंजर्वेशन लगा दूँ तो ये क्वेश्चन डन हो जाएगा। तो एक काम करते हैं, एनर्जी कंजर्वेशन इन दोनों पॉइंट पे लगा देते हैं। तो mechanical energy at the point A must be equal to mechanical energy at the point B, जहाँ से प्रोजेक्ट हुआ था। ए को मैं इन्फिनिटी पॉइंट ले लिया हूँ तो काइनेटिक जीरो पोटेंशियल जीरो, और बी पे जहाँ से प्रोजेक्ट हुआ था तो kinetic energy half M V E square escape और potential energy plus minus G M M और भाई आर प्लस एच, ठीक है ना। जो डिस्टेंस होता है वो अर्थ के सेंटर से होता है, तो यह जाएगा माइनस जी एम एम और आर प्लस एच मतलब ये टू आर हो जाएगा और ये आ जाएगा half M V E square, ठीक है। तो ये इस स्मॉल एम ने इस स्मॉल एम को ख़त्म कर दिया और ये इधर आके प्लस हो जाएगा, तो इसके वेलोसिटी जो बनेगी वो G M upon R under root बनेगी इस ये वाली। तो finally this is the solution of this problem. तो इस हिसाब से देखोगे तो हम लोगों के पास जो सी ऑप्शन है that is the correct one, तो the C one is the correct solution है, ठीक है ना। तो thanks for watching this video.